Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे Duck Curry. तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे मैंने दो डक को काट के अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो अभी हम इसको मैरिनेट करेंगे सारा मसाला डाल के। तो फ्रेंड देखिए, दो डक है तो उस हिसाब से हम मसाला डालेंगे। तो फ्रेंड देखिए, नमक मैंने स्वाद अनुसार डाल दिया है और हल्दी भी हम उसी क्वांटिटी के हिसाब से डालेंगे, जितना मीट है उत, उतना ही डालेंगे मसाला भी। तो फ्रेंड देखिए, हल्दी और मिर्च पाउडर सब कुछ अच्छे से डाल दिया है। और ये देखिए, लहसुन को अच्छे से पीस लिया है। फ्रेंड हम इसमें प्याज नहीं डालेंगे, प्याज को एकदम स्किप करेंगे। और यहाँ देखिए, जीरा धनिया और काली मिर्च का पेस्ट बना लिया था सिलबट्टे में, उसको भी मैंने डाल दिया है। अदरक को भी पीस के डाल दिया है। और यहाँ पे सरसों का तेल डालेंगे कच्चा वाला। फ्रेंड कढ़ाई को मैंने चूल्हे पे या गैस पे नहीं चढ़ाया है, बस नीचे रख के सारा मसाला इसी में ही अच्छे से हाथ की सहायता से हम अच्छे से मसाले को मैरिनेट कर लेंगे मीट के साथ। तो फ्रेंड आप देख सकते हो किस तरीके से हम मसाले को मैरिनेट, मीट को मैरिनेट कर रहे हैं मसाले के साथ। तो आप भी इस तरीके से एक बार Duck Curry बना के देखना, आपको बहुत ही पसंद आएगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड देखिए, अच्छे से मैरिनेट करने के बाद हमने चूल्हे पे चढ़ा दिया है। आज लकड़ी से ही बनाएंगे Duck Curry. तो फ्रेंड देखिए, चूल्हे पे चढ़ा दिया है। कुछ देर हम इसको फ्राई करेंगे, पाँच से दस मिनट इसको फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो फ्रेंड देख सकते हो, मीट ने अच्छे से तेल सॉरी पानी छोड़ दिया है। तो अभी हम ग्रेवी के लिए पानी भी डाल देंगे और डाल देंगे। और यहाँ देखिए, मीट भी अच्छे से फ्राई हो गया था। तो अभी देखिए, कढ़ाई भर के मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि ये गलने में थोड़ा टाइम लगाता है, थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए थोड़ा ज़्यादा करके ही पानी डालना है। तो फ्रेंड देखिए, पानी जब थोड़ा बहुत कम हो जाए तब हम इसमें आलू डाल देंगे। अगर आप चाहो तो साबुत वाला लहसुन भी डाल सकते हो, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और फ्रेंड ये विंटर स्पेशल रेसिपी है, विंटर के टाइम में बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, तो आप एक बार खा के देखना। तो फ्रेंड देखिए, लहसुन और आलू को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है काट के। तो अभी हम डाल देंगे। फ्रेंड आलू और लहसुन को मैंने थोड़ी देर बाद में इसलिए डाला है क्योंकि ये गलने में टाइम लगता है और आलू और लहसुन हम पहले ही डाल देंगे तो वो तो एकदम गल जाएगा, इसलिए थोड़ा बाद में ही डाला है। तो आप भी इस तरीके से बनाना और हर टिप्स को फॉलो करना और वीडियो को स्किप किए बिना देखना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और चैनल पे नए आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन करना ताकि हम जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप तुरंत वीडियो को देख सको। तो फ्रेंड अभी हम तड़का लगाएंगे। तो देखिए, पतीले में मैंने मीट को निकाल लिया है। तो अभी हम उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल के और थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और फिर हम लगाएंगे तड़का। तो फ्रेंड देखिए साबुत वाला जीरा हमने डाल दिया है, जीरा अच्छे से चटक गया है। अभी हम सारा जो मीट है वो डाल देंगे और कुछ देर और पकाएंगे ताकि इसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाए, आलू लहसुन अच्छे से गल जाए, फिर हम इसको निकालेंगे। तो फ्रेंड देखिए ग्रेवी गाढ़ी हो गई है, एकदम थोड़ा सा ही है ग्रेवी। तो अभी हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो फ्रेंड देखिए गरम मसाले को भी मैंने सिलबट्टे में पीस लिया है। तो अभी हम गरम मसाला इसमें डाल के फिर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड आप भी एक बार Duck Curry को ज़रूर बन, बनाना, खुद खाना, सबको खिलाना, देखना बहुत ही पसंद आएगा। और ये विंटर सीज़न में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करना और कमेंट्स करके बताना कि कैसा बना है। तो फ्रेंड देखिए Duck Curry मेरी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। ये जितना टेस्टी दिख रहा है ये खाने में भी उतना ही टेस्टी बना था। तो आप एक बार ज़रूर बनाना और कमेंट्स करके बताना। तो फ्रेंड देखिए Duck Curry आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हो, चावल के साथ भी खा सकते हो। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट्स करके बताना कि कैसा बना है। चलिए तो फिर फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।